जय श्री महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी बहुत ही खुश और प्रसन्न होंगे। दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसा मंत्र बताऊंगा, एक ऐसा मंत्र बताऊंगा जिसके द्वारा आप कुछ भी हासिल कर सकते हो और इस मंत्र को मृत संजीवनी मंत्र के नाम से जाना जाता है। जी हाँ, मृत संजीवनी। मृत संजीवनी में इतनी पावर है कि आप मुर्दे को भी जिंदा कर सकते हैं। जी हाँ, क्यों आप लोगों को पता है कि हमारे हिंदू धर्म में दो मंत्र बहुत ही महाविशेष महत्वपूर्ण और शक्तिशाली माने गए हैं। वो है एक महामृत्युंजय तथा दूसरा है गायत्री मंत्र। बहुत बड़ी महिमा बताई गई इन दोनों। कहा जाता है कि इन दोनों मंत्रों की किसी भी एक मंत्र का सवा लाख जाप करके जीवन की बड़ी से बड़ी इच्छा से पूर्ण किया जा सकता है, चाहे वो अमीर आदमी हो बनने के, चाहे भाग बदलने की हो या मुर्दे को जिंदा करने की हो। लेकिन बहुत कुछ, बहुत कम लोग जानते हैं कि हमारे ऋषि मुनियों ने इन दोनों मंत्रों को मिलाकर एक अन्य मंत्र महामृत्युंजय मंत्र, गायत्री मंत्र बोलते हैं, महामृत्युंजय मृत संजीवनी बोलते हैं या मृत संजीवनी मंत्र। एक ही मंत्र है, नाम तीन है, महामृत्युंजय गायत्री मंत्र, मृत संजीवनी मंत्र, महामृत्युंजय संजीवनी मंत्र। इन मंत्र को संजीवनी विद्या के द्वारा ही जाना जा सकता है। इस मंत्र के जाप से मुर्दे को आप बिल्कुल जिंदा कर सकते हैं। बस शर्त यह रहेगी कि गुरु ने इसका सही प्रयोग सीख लिया हो और सिखाने वाला सही हो, स्पष्ट रूप से। जी हाँ दोस्तों, इसके, इस मंत्र को जाप करने के लिए मना किया जाता है क्योंकि इसकी जो ऊर्जा उत्पन्न होती है उसे आम साधक, आम आदमी नहीं झेल सकता है। तो दोस्तों मंत्र बताता हूँ, मंत्र क्या उत्पादन हुआ था, क्या उत्पादित किया था गुरु शुक्राचार्य ने ये मंत्र बनाया है और इसको इसके जाप करके अपने जो भी युद्ध में उसके बंदे मारे गए थे, जो राक्षस मारे गए थे, उनको इसी मंत्र के द्वारा उसने जीवित किया था। ओम होम जूम शह, ओम भूर्भुवः स्वः, ओम त्र्यंबकं यजामहे, ओम तत्सवितुर्वरेण्यम, ओम सुगंधिं पुष्टिवर्धनम, ओम भर्गो देवस्य धीमहि, ओम उर्वारुकमिव बन्धनान्, ओम धियो यो न प्रचोदयात्, ओम मृत्योर्मोक्षीयमामृतात्, ओम शिव ओम भुव ओम भुव ओम शह ओम जूम ओम होम ओम। जी हाँ, ये मंत्र है महासंजीवनी मंत्र। ऋषि शुक्राचार्य ने इस मंत्र की आराधना की थी दानवों को जीवित करने के लिए। महामृत्युंजय मंत्र में हिंदू धर्म के तैंतीस देवता, आठ वसु, ग्यारह रुद्र, बारह आदित्य, एक प्रजापति, एक वष्ट और ओम की शक्ति शामिल है। और गायत्री मंत्र का आप समझते हो, गायत्री मंत्र में प्राण ऊर्जा होती है, आप शक्ति को चमत्कारिक रूप से बढ़ाने वाला मंत्र।
इसलिए इन दोनों मंत्रों को प्रभाव बहुत ही विशाल और प्रचंड है। और फिर इन दोनों को मिला के जो मंत्र गुरु शुक्राचार्य ने बनाया तो उसका प्रभाव तो आप जानते हो कितना ही प्रचंड होगा। ये मैं वादा करता हूँ, इस मंत्र से मरे आदमी को जीवित किया जा सकता है, क्योंकि ये मंत्र शास्त्रों में भी दिया हुआ है, हमारे वेदों और शास्त्रों में बताया गया है ये मंत्र। लेकिन इसे गुरु के ही साहित्य में करें, गुरु द्वारा ही दीक्षा लेके करें, अदरवाइज ना करें। जानकारी के लिए मैंने ये मंत्र बता दिया है, लेकिन जाप काल के दौरान सात्विक जीवन जिए। मंत्र के दौरान साधक का मुंह पूर्व दिशा की ओर होना चाहिए। इस मंत्र का जाप शिव मंदिर में शांत जगह पर रुद्राक्ष की माला सही करना चाहिए। मंत्र का उच्चारण बिल्कुल शुद्ध और सही होना चाहिए। साथ ही मंत्र की आवाज़ होठों से बाहर नहीं आना चाहिए, बुदबुदा के जाप होना चाहिए। जाप के दौरान व्यक्ति को मांस, शराब, सेक्स, अन्य सभी तामसिक चीज़ों को दूर रहना चाहिए और ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। महामृत्युंजय शबरी मंत्र का जाप का अभ्यास केवल गुरु के सानिध्य में करें। बार बार कह रहा हूँ, इस मंत्र के जाप से व्यक्ति में बहुत अधिक मात्रा में ऊर्जा पैदा हो जाती है, जिससे हर व्यक्ति सहन नहीं कर पाता है। नतीजा, आदमी या तो कुछ जाप करने में ही पागल हो जाता है या उसी मृत्यु होने का भय रहता है, या ज़्यादा जाप कर लेता है हठ योग से। इसके लिए अलग अलग क्रिया है, प्राणायाम करके, योग क्रिया करके इसका नाम, इसका जाप करते रहना है। इसलिए बोल रहा हूँ बार बार, किसी गुरु के साहित्य में ही करे, वो बताएंगे स्टार्टिंग में आपको कितना मंत्र करना है आपकी ऊर्जा देख के, और कैसे करना है, कितने मंत्र करने के बाद योग क्रिया करनी है, कितने मंत्र के बाद आपको प्राणायाम करना है। लेकिन मंत्र बहुत ही प्रचंड है। जय श्री महाकाल। ये मैंने आपकी जानकारी के लिए बताया मंत्र, लेकिन हाँ, हठ योग में ये चीज़ कर सकते हैं आप। यदि आपको लगता है कि इस बार मेरे हैं, मैं इस पर का हूँ, मेरे साथ वो गलत नहीं होने देंगे, तो वो व्यक्ति इस मंत्र को अवश्य कर सकता है और अवश्य अपनी हर इच्छा पूर्ण कर सकता है। हर इच्छा मतलब धन से लेके कोई भी इच्छा। तो जय श्री महाकाल दोस्तों, खुश रहो आप सभी। मैं तो यही चाहता हूँ हर पल हर क्षण बस खुश रहो। जय श्री महाकाल दोस्तों। कोई इसके बारे में जानकारी चाहता है, कोई साधना करना चाहता है तो पूछ सकता है कमेंट्स बॉक्स में। बाकी मैं तो यह चाहता हूँ कि आप लोगों को ऐसी ऐसी साधना दूँ जिससे आपकी हर समस्या का समाधान हो और आप हर समय खुश रहो। जय श्री महाकाल।